हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel LWD Job में। द समग्र शिक्षा डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से ऑनलाइन एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं पोस्ट ऑफ प्रिंसिपल के लिए, PGT के लिए, इसके अलावा TGT, physical education teacher, accountant की वैकेंसी है। ठीक है, साथ में जो है हॉस्टल वार्डन की भी वैकेंसी है। सैलरी आप लोगों को थंबनेल में नज़र आ ही रही है, साथ में रेजिडेंस भी जो है फ्री अवेलेबल होगा। इसमें कोई परीक्षा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा, प्योरली मेरिट से सिलेक्शन होने वाला है। 604 पदों पर यह वैकेंसी है teaching and non teaching staff के लिए। टाइप 3 एंड टाइप 4 KGBV से ये वैकेंसी जारी की गई है। चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप लोगों को सारी चीज़ें वहीं पर देखने को मिलेगी। नोटिफिकेशन कैसे जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, पोस्ट वाइज जो है कौन-कौन से सब्जेक्ट की वैकेंसी है, क्योंकि काफ़ी सब्जेक्ट में वैकेंसी आई हुई है और सभी सब्जेक्ट में क्वालिफिकेशन जो है देखने वाले हैं। सबसे पहले जो है आप देखें रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर 1 है और ये 23 सितंबर 2024 को जारी किया गया है। द समग्र शिक्षा डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से ये सभी पोस्ट हैं और इसमें दो तरीके के जो है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में वैकेंसी है, केवल वुमेन कैंडिडेट ही जो है यहाँ पर आवेदन कर सकती हैं। एक तो इसमें जो teaching and non teaching post में तीन सौ बावन पदों पर जब वैकेंसी है तो टाइप 3 KGBV है और दूसरा 145 पदों पर जो वैकेंसी है ये टाइप 4 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से वैकेंसी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है, अ, डिस्ट्रिक्ट वाइज इनको बांटा गया है। Total number of vacancy 604। Age limit यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो एज है 42 ईयर है जनरल कैटेगरी के लिए। S C S T B C E W S candidate के लिए जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो 47 ईयर है। P W B D candidate की जो उम्र है इसमें 52 ईयर है और जो एक्स सर्विसमैन वुमेन है जो कि इन विद्यालयों में पहले से पढ़ा रही हैं तो उनकी जो है 45 ईयर है। क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए पोस्ट ग्रेजुएट होना होगा 50% मार्क्स के साथ में। कैटेगरी वाइज छूट तो है ही, जनरल कैटेगरी को कितना चाहिए वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी सब्जेक्ट से, साथ में बीएड या फिर एमएड, एमए एजुकेशन यानी एमएड, ठीक है, इसमें भी जो है 50% मार्क्स होने चाहिए। PGT के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो मास्टर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में, कैटेगरी वाइज सबको छूट है ही। PGT इंग्लिश की वैकेंसी है, PGT सिविक्स की है, PGT कॉमर्स की वैकेंसी है। तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में मास्टर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में है। बीएड मांग रहे हैं या नहीं अभी हम देख लेंगे। बाकी यहाँ पर जो है आपका मास्टर डिग्री इंग्लिश में, सिविक्स में, कॉमर्स में या इकोनॉमिक्स की वैकेंसी है, मैथ्स की, फिजिक्स की है, केमिस्ट्री में है वैकेंसी।
बॉटनी की, जूलॉजी की, और साथ में जो है बीएड कंपलसरी है, ठीक है। तो बीएड आपका चाहिए मास्टर डिग्री के साथ में बीएड पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए। इसमें जो है PGT accounting and tax taxation की, PGT CSE, PGT PSTT, बहुत सारे जो है सब्जेक्ट हैं। एमएलटी की है, एमपीएसडब्ल्यू की है, जीएफसी की है, ठीक है। तो आप ये तो देख लेंगे कि एमएलटी यानी कि एमबीबीएस या बीएचएमए या बीएएमएस वाले, फार्मेसी वाले, या एमएससी माइक्रोबायोलॉजी वाले, बायोकेमिस्ट्री वाले, और एमपीएसडब्ल्यू का मतलब है कि जो बीएससी नर्सिंग की पोस्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट रेजिडेंशियल टीचर यानी कि टीजीटी की जो पोस्ट है उसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, तो आपके पास जो है ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स, साथ में जो है बीएड आपके पास होना चाहिए। तेलुगु की वैकेंसी है, हिंदी की है, और भी है सब्जेक्ट। इंग्लिश में वैकेंसी है, मैथमेटिक्स में है, फिजिकल साइंस की वैकेंसी है, बायोलॉजिकल साइंस की वैकेंसी है। और क्योंकि काफ़ी सब्जेक्ट हैं तो आप लोगों को नोटिफिकेशन पूरा अच्छे से देखना है यदि जो भी कैंडिडेट जो है यहाँ पर अप्लाई करना चाहेंगे। सब्जेक्ट मैं आपको बता देती हूँ, सोशल स्टडीज़ की वैकेंसी है, सभी में 50% मार्क्स के साथ में ग्रेजुएशन के साथ में बीएड। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं, इंटरमीडिएट कोर्स आपका होना चाहिए आंध्र प्रदेश या फिर equivalent course recognise by board of intermediate education government of Andhra Pradesh, 50% marks के साथ में। जो भी कुछ मैंने आपको बताया है जनरल कैटेगरी के लिए बताया है, क्योंकि कैटेगरी वाइज जो छूट जो है वो चाहे आयु सीमा हो चाहे क्वालिफिकेशन सभी में दी गई है। साथ में जो है फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए यहाँ पर बीपीएड या एमपीएड आपका होना ज़रूरी है। वार्डन क्वालिफिकेशन के लिए बैचलर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में बीएड या फिर एमएड। पार्ट टाइम टीचर की भी वैकेंसी है जिसमें ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। यहाँ पर बीएससी मैथ्स वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीएड या एमएड तो आपकी ज़रूरी है। अकाउंटेंट की क्वालिफिकेशन के लिए बीकॉम या बीकॉम कंप्यूटर से। सिलेक्शन प्रोसेस जो है देखें कि सिलेक्शन प्रोसेस में इन्होंने कहा है प्रिंसिपल और पीजीटी के लिए weightage of weightage of marks रहेगा एसएससी यानी टेंथ का दस, इंटरमीडिएट का दस, ग्रेजुएशन के बीस, मास्टर डिग्री के तीस, बीएड या एमएड के जो है ट्वेंटी मार्क्स, और अगर आप पहले कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में पढ़ा रही हैं तो दस मार्क्स, ठीक है। इस तरीके से टोटल जो है हंड्रेड मार्क्स के आधार पर जो है यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। उसी तरीके से सी सी आर टी मतलब contractual residential teacher TGT की पोस्ट के लिए। तो इसमें भी टेंथ के दस मार्क्स, इंटरमीडिएट के दस मार्क्स, ग्रेजुएशन के चालीस, बीएड या फिर एमएड के आपने तीस मार्क्स, सर्विस अगर आप कर रहे हैं तो उसके दस मार्क्स, हर साल का एक मार्क्स यहाँ पर लिखा है। आ, तो जो है मैक्सिमम दस मार्क्स आपके हो सकते हैं। टोटल मार्क्स जो हो गए इसमें भी हंड्रेड, ठीक है। इसी तरीके से फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए टेंथ ट्वेल्थ टेंथ के दस मार्क्स, ट्वेल्थ के फोर्टी मार्क्स, वीपीएड या यूजीडीपीई के फोर्टी मार्क्स, और अगर आपने सर्विस की है तो उसके अधिकतम दस मार्क्स, ठीक है। इस तरीके से पूरा रिजर्वेशन जो कि आंध्र प्रदेश के जो कैंडिडेट हैं केवल उनके लिए रहेगा। और सैलरी जो है इन्होंने यहाँ पर लिखी है, प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए thirty four thousand one hundred thirty nine रहेगी सैलरी, आवास की सुविधा तो है ही। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए twenty six thousand seven hundred fifty nine है। कॉन्ट्रैक्ट रेजिडेंशियल टीचर के लिए twenty six thousand seven hundred fifty nine है। पीईटी के टीचर्स के लिए twenty six thousand seven hundred fifty nine है। अकाउंटेंट के लिए एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। वार्डन के लिए भी इतनी ही है और पार्ट टाइम टीचर के लिए भी इतनी ही दी हुई है, ठीक है। अभी जो है पूरा नोटिफिकेशन जब पढ़ लिया है तो वहाँ पर कहीं पर नहीं लिखा कि आप जो है किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आवेदन कर सकते थे, लेकिन लास्ट में बिल्कुल एंड में जो है इन्होंने जो ये दिया है check list for certificate verification, तो इसमें इन्होंने लिखा है कि ये सारी चीज़ें जो है आपने आपके पास सर्टिफिकेट होने चाहिए तभी आप अप्लाई करेंगे। बिल्कुल लास्ट में दिया हुआ लास्ट पेज 24 पेजेस की पीडीएफ फाइल है तो 24 पर ये चीज़ दी है इन्होंने, स्टार्टिंग में नहीं दी कि टेंथ की आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए, ट्वेल्थ की होनी चाहिए, ग्रेजुएशन की, मास्टर डिग्री की, बीएड या एमएड या वीपीएड, एमपीएड जो पोस्ट वाइज मांगा गया है, डिप्लोमा वेयर एवर डिप्लोमा या डिग्री, लोकल स्टेटस सर्टिफिकेट जो है वो ये होना चाहिए, जिसे मैंने हाईलाइट कर दिया है, सेवन नंबर पर है। तो आपके पास लोकल स्टेटस सर्टिफिकेट आंध्र प्रदेश का होना चाहिए, ठीक है। कैटेगरी का अगर आपको लाभ लेना है तो S T S C B C candidate जो है इनके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो बस जो ये सेवन नंबर पर इन्होंने जो मांग लिया है इससे साफ पता लगता है कि यहाँ पर जो है वही कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकती हैं जो कि आंध्र प्रदेश की हैं, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश समग्र शिक्षा के तहत ये वैकेंसी है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी थी। अगर इन्होंने एक लाइन नहीं लिखी होती तो बाकी राज्यों के कैंडिडेट भी जो है इसमें अप्लाई कर सकती थी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जब स्टार्टिंग में वैकेंसी निकाली गई थी कस्तूरबा में तो केवल वहाँ पर यूपी टेट मांग रहे थे, ठीक है, और जिस वजह से केवल यूपी के कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकती थी। लेकिन अब जो है वहाँ पर सी टेट भी जो है अलाउ कर दिया है या फिर आपके राज्य का टेट अलाउ कर दिया है, जिस वजह से बाहरी राज्य के कैंडिडेट वहाँ पर अप्लाई कर सकती हैं। लेकिन यहाँ आंध्र प्रदेश सरकार ने जो है केवल आंध्र प्रदेश के कैंडिडेट्स के लिए ही जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मांगे हैं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट आंध्र प्रदेश की हैं वो बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई करें। कैसे अप्लाई करना है, नोटिफिकेशन कैसे देखना है, तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय 2024-25 गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश। जैसे ही आप इस पे आते हैं तो आपको यहाँ पर सारी चीज़ें वैसे ही नज़र आ जाएंगी। नोटिफिकेशन आप देखने के लिए क्लिक here करेंगे। डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज कितनी हैं तो वो आप यहाँ देख सकते हैं। टीचिंग पोस्ट और नॉन टीचिंग पोस्ट रूस्टर आप यहाँ देख सकते हैं। पेमेंट यहाँ पर जो है बिल्कुल पेमेंट जो है आपको करना होगा। टू फिफ्टी रुपीज़ जो है आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस मांगी जा रही है और अप्लाई करने के लिए आप लोगों को इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोगों को सारी चीज़ें यहीं मिल रही हैं। और ये देखिए, ये है पेमेंट फॉर्म, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर है रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, यहाँ पर है डिस्ट्रिक्ट वाइज कितनी वैकेंसी है। तो जो भी आंध्र प्रदेश की कैंडिडेट हैं वो अपने डिस्ट्रिक्ट में ही अप्लाई करें तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन कस्तूरबा विद्यालय जिस भी राज्य की वैकेंसी जारी होगी आप लोगों तक सूचना समय पर पहुंचेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। शिक्षक भर्ती की जितनी भी वैकेंसी आएगी बिल्कुल आप लोगों को समय पर बताई जाएगी। Thank you.